स्वागत है आप सभी का आज के fun talk के इस एपिसोड में। और हमारे जो आज के गेस्ट हैं ये पहले ऐसे गेस्ट हैं जो वो सब्जेक्ट्स पढ़ाते हैं और उन क्लास के बच्चों को पढ़ाते हैं जिनको मैं पढ़ाता हूँ। तो शायद आज हम बहुत सारी डिस्कशन कर पाएंगे इसके ऊपर। अभी तक जितने भी गेस्ट यहाँ पे आए वो या तो एंट्रेंस एग्ज़ाम के बच्चों को पढ़ा रहे हैं या बहुत ही अलग सब्जेक्ट है। इनके बहुत सारे यूट्यूब चैनल हैं, लेकिन जो इनका मेन चैनल है उस पर दो मिलियन सब्सक्राइबर्स से भी ज़्यादा सब्सक्राइबर्स हैं और इनको यूट्यूब पे आए हुए अभी दो साल ही हुए हैं और इनका चैनल है ई एक्स पी हब। अब तो आप समझ ही गए होंगे कि मैं बात कर रहा हूँ प्रशांत सर की। तो प्रशांत सर, आपका बहुत बहुत welcome है fun talks में।
शुक्रिया सर आपका।
सर आ, मैं अभी आपसे बाहर बात कर रहा था, मुझे पता लगा कि आपका अभी हाल ही में कॉलेज जो है वो ख़त्म हुआ।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
और तो इसका तो सिंपल सा मतलब ये है कि आपने कॉलेज के दौरान ही अपना यूट्यूब चैनल खोल लिया।
बिल्कुल बिल्कुल सर।
तो मतलब ऐसा क्या रहा, क्या शुरुआत थी, क्या दिमाग में चल रहा था उस वक्त?
सर अ, मैं बताऊं तो मेरी जो स्टोरी है ना वो बहुत ज़्यादा डिफरेंट है। ऐसे नहीं है कि कॉलेज के टाइम पे गए, कोविड का टाइम आया और मन करा, ऐसे नहीं था।
हम्म।
वो एक ज़रूरत थी उस टाइम पर जिसकी वजह से मुझे खोलना पड़ा था। और वो ज़रूरत क्या थी ना, वो थोड़ा सर पीछे जाना <laughs> पड़ेगा उसके लिए।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल हाँ।
<clears throat> वो स्टोरी क्या थी, वो स्टोरी स्टार्ट होती है 2019 में, जब मैं आई I T JEE का एग्ज़ाम देता हूँ। प्रिपरेशन चल रही थी आई I T JEE की, डिसेंट डिसेंट एंड एग्ज़ाम देते हैं तो तैयारी अच्छी खासी हो गई थी। तो जेई मेन जे एडवांस दोनों क्वालिफाई हो गए थे 2019 में ही।
ठीक है। अच्छा।
हाँ, दोनों क्वालिफाई हुए थे जेई मेन जे एडवांस, और रैंक भी दोनों में अच्छी थी। जेई मेंस में काफ़ी अच्छी थी, जे एडवांस में नॉर्मल उतनी अच्छी नहीं थी।
ठीक है।
तो आई आई टीज़ के लोअर ब्रांचेस मिल रही थी, जैसे कि दिल्ली, मुंबई, इन सब की लोअर ब्रांचेस कोई अच्छी नहीं मिल रही थी लोअर।
अच्छा।
तो उसके बाद क्या होता है, काउंसलिंग स्टार्ट होती है सर, जोसा काउंसलिंग जिसको हम बोलते हैं, जिससे हमें चॉइस फिल करनी पड़ती है।
हम्म।
तो वहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस थे, N I Ts, triple I Ts, I I Ts, मतलब हमें ऐसे फिल करना होता है। तो फिर फिल करना स्टार्ट करा। उस टाइम पे सर यूट्यूब पे कोई था नहीं 2019 में जो काउंसलिंग के बारे में बताया, और बहुत सारी ब्रांचेज होती थी।
हम्म।
तो सर फिल करा। अब मैंने थोड़ा बहुत गूगल से ढूंढा, क्योंकि उस टाइम पे जो काउंसलर्स थे वो दस पंद्रह हज़ार रुपये लेते थे।
यस।
तो मैंने ऐसा कहा ये तो नहीं हो पाएगा, इतनी अच्छी फैमिली कंडीशंस भी नहीं, अपन नॉर्मली कर लेते हैं जितना अपन को मिलता है। तो रैंडमली मेरे को जो पसंद लगा कि यार ये सही होगा, ये सही होगा, ऐसे फिल कर दी। अब राउंड्स होते हैं उसके अंदर, round one two three four five, seventh round हुआ।
हम्म हम्म हम्म।
लास्ट राउंड के अंदर अलॉट हुआ I S M Dhanbad, I I T Dhanbad. अब मेरा थोड़ा सा ना पर्सपेक्टिव अलग था, क्योंकि मुझे पहले राउंड में मिली थी आई I T Delhi, और चॉइस फिलिंग मैंने गलत करी थी, जिसकी वजह से सेवन्थ राउंड तक मुझे मिली I S M Dhanbad.
हम्म। हाँ।
तो वो ऐसा हो गया शिफ्ट बिल्कुल। अब मुझे समझ नहीं आया कैसे हो गया। फिर मैंने चॉइसेस देखी तो मैंने कहा अच्छा ठीक है, चॉइस अपन ने गलत भर दी थी।
हम्म।
फिर मैंने पता करा कोई कुछ हो सकता है, कुछ नहीं हो सकता। तो फिर I S M Dhanbad बहुत अच्छा कॉलेज है, विद ड्यू रिस्पेक्ट।
हम्म हम्म।
बट हुआ क्या था ना सर, अप्रोच ऐसी थी मेरी पहले से ही कि कॉलेज मैं प्लेसमेंट के लिए नहीं जाना चाहता था। कॉलेज मुझे थोड़ा सा ना ऐसे जगह ओरिएंटेड की अच्छी जगह होगी, कनेक्शंस बनाएंगे और कुछ डिफरेंट करने का ट्राई करेंगे, तो ये था।
हम्म। समझ गया हाँ।
तो दिल्ली और मुंबई मेन वो था। अब उसके बाद मैंने देखा अब क्या कर सकते हैं, तो एक अलग काउंसलिंग चलती है, एन एस यू टी और डी टी यू, दो कॉलेज होते हैं उनकी।
तो फिर उनकी काउंसलिंग चल रही थी तो मैंने उसमें भर दिया और उसमें आ गया और एन जो कॉलेज है काफ़ी सही कॉलेज है उसके अंदर मिल गया। अब मैं उस कॉलेज के अंदर चला गया बट उसके बाद क्या हुआ ना कि एक अंदर से सर वो लगता रहता है ना कि आप ये चीज़ अचीव कर सकते थे बट आपने नहीं करी। आप इतना दूर आ गए आपने मेहनत भी कर ली बट वो चीज़ रह गई।
हम्म।
तो उसके बाद थोड़ा लगता रहा लगता रहा 2020 में कोविड स्टार्ट हो जाता है। अब कोविड लगा तो अब लगा कि यार ये तो अपॉर्चुनिटी है पेपर हो गए लेट जेई मेन का तो हम तो फिर से फिल कर सकते हैं पेपर टाइम भी है और पढ़ाई भी कर सकते हैं कॉलेज भी बंद घर पे आ गए।
हाँ। हाँ।
तो चार महीने थे जेईई मेन के पेपर के लिए घर आ गया था पढ़ना स्टार्ट कर दिया। मैं कहा छोड़ो कॉलेज तो चलता रहेगा पढ़ना स्टार्ट करते हैं।
हम्म।
तो फिर पढ़ाई करी थी उस टाइम पे और उस टाइम पे मैं ऑनेस्टली बोलूँ ना तो पता नहीं क्या था कि मैं शायद उतना ट्वेल्थ में भी नहीं पढ़ाऊँगा जितना मैं इस टाइम पे कर दिया।
हम्म।
अब मैंने जेईई मेन दिया। मैंने एक अटैम्प्ट दिया, दो होते थे, मुझे पता था एक में निकाल दूँगा इस बार कॉन्फिडेंस था तो आ गई नाइन्टी नाइन पॉइंट नाइन कुछ आ गई परसेंटाइल वो कवर अप।
अच्छा।
अब मैं जाता हूँ जे एडवांस का फॉर्म फिल करने, फॉर्म फिल करता हूँ तो उस पर लिखा आता है you are not eligible for JEE advance. अब मुझे समझ नहीं आ रहा क्या हुआ है। तो पेरेंट्स को भी उतना आइडिया नहीं था कि क्या चल रहा है और कैसे हुआ है। तो मैंने काफ़ी फ्रेंड्स को कॉल किया, टीचर्स को कॉल करा, तो इतना किसी को भी आइडिया नहीं था। पर फिर एक फ्रेंड मेरे को बताता है यार एक चीज़ ना चेक कर, पिछले साल तुझे आईआईटी मिला था क्या? मैंने कहा मिला था। कौन से राउंड में मिला था? सेवन्थ राउंड में। फिर तूने सीट विड्रॉ करी थी? मैंने कहा नहीं, सीट विड्रॉ तो नहीं करा था। तो कहते हैं कि एक रूल होता है कि अगर आप एक बार आईआईटी ले लेते हो और उसके बाद अगर आप दूसरी बार जे एडवांस में अपीयर होना चाहते हो तो वो नहीं हो सकते आप, तो रूल था।
हाँ। हम्म।
तो उसके बाद तो सर दो तीन दिन ऐसे हो जाता है ना <laughs> कि कुछ समझ नहीं आता कि यार हमने मेहनत करी, हमने हमारे एफर्ट लगाए, हमने बेस्ट लगाया, बट कुछ हो ही नहीं पाया।
हाँ।
तो फिर उस टाइम पे मैं दो तीन दिन तो थोड़ा ऐसे ही रहा।
हम्म।
फिर एक दिन नॉर्मली घर की छत पे घूम रहा था और फिर दिमाग में आया कि यार चैनल स्टार्ट करना है जिसमें कि हम स्टूडेंट को काउंसलिंग में मदद करें जेई के लिए, और वो चैनल स्टार्ट इसी वजह से करा था और उसी दिन करा था, तीन दिन बाद।
बच बहुत बढ़िया। हम्म।
उसके तीन दिन बाद ये चैनल स्टार्ट हुआ था।
कि आपको लगा कि यार मुझे तो ये नॉलेज नहीं मिली।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो जेई की नॉलेज देने के साथ साथ फिर आप नाइन टेंथ पे कैसे शिफ्ट हुए?
आ, सर ये तो ना जर्नी बहुत लंबी है। हमने वहाँ से काउंसलिंग स्टार्ट करी और उसके बाद हमने बहुत स्टूडेंट, उस साल में सर मुझे याद है कि हम तीन लोग थे, वो जो दो लोग हैं मेरे साथ वो आज भी साथ में टीम में है ना, और अब तो हम बहुत सही कर रहे हैं तो अब साथ में बिल्कुल फुल टाइम पे।
हम्म। हम्म।
बट उस टाइम पे वो मेरे साथ फ्री काउंसलिंग करते थे, हम कॉल पे बात करते थे स्टूडेंट से फ्री में, और हमने उस साल 500 बच्चों को ऐसे फ्री में काउंसलिंग उनकी करवाई थी।
अभी आज तक वो कभी कैमरा पे नहीं आए? हाँ अच्छा ठीक है।
नहीं, वो, वो कभी कैमरा पे नहीं आए, वो बैक एंड में साथ में रहे हैं हमेशा, कंटेंट में आज भी साथ में।
हाँ बहुत बढ़िया। हम्म।
तो चल रहा था काम। फिर उसके बाद धीरे धीरे सर फिर नए चैनल्स बिल्ड करना स्टार्ट करा, लगा कि यार हम क्या कर सकते हैं। फिर मुझे लगा कि यार हम स्टडी में लोगों की मदद करते हैं। फिर स्टडी के बाद मुझे लगा कि यार केवल स्टडी थोड़ी ना है, पढ़ाई से तो सब कुछ थोड़ी ना होता है।
हम्म।
कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जैसे कि आपकी ब्रेन पावर क्या है, आप आईक्यू को कैसे स्ट्रॉन्ग कर सकते हो अगर आप एक स्टूडेंट हो तो, वो चीज़ें भी करती हैं, तो वो करा। फिर उसके बाद सर नाइन टेंथ को भी ट्राई करा, नाइन टेंथ के अंदर फिर इस एम से आए थे कि जो एजुकेशन है वो ऑलरेडी बहुत अच्छी है, बट एक गाइड हम स्टूडेंट को कर पाएँ कि बेसिकली कि यार तू ऐसे पढ़ बैठ के, मैं तेरा बड़ा भाई हूँ, तू ऐसे पढ़ बैठ के, तो अगर इस चीज़ को ऐसे करेगा तो तेरे लिए बढ़िया होगा।
हम्म।
तो फिर उसके साथ साथ स्टार्ट करा था।
तो आप ये जब वीडियोस बनाते हो, जैसे मैंने कुछ वीडियोस देखी हैं कि टाइम को कैसे मैनेज करें या मेमोरी कैसे स्ट्रॉन्ग, तो इसके लिए आप पहले कुछ पढ़ते हो या आपका खुद का ये एक्सपीरियंस है?
हाँ। हम्म। राइट। हम्म। नहीं सर, इसके लिए ना मैं बताता हूँ कि पहले जब स्टडी स्ट्रेटजी बनाई जाती थी ना तो वो अपना एक्सपीरियंस था <clears throat> क्योंकि हमने पढ़ाई करी थी।
हाँ।
बट ये जो माइंड वाली चीज़ें थी ना, इसके लिए ना सर बहुत रिसर्च करनी पड़ती है।
बिल्कुल सर।
इसके लिए आर्टिकल्स पढ़ने पड़ते हैं, न्यूज़ हेडलाइंस पढ़नी पड़ती हैं, और कई यूट्यूब पे जो पॉडकास्ट करते हैं जो माइंड से रिलेटेड, उनके पूरे पूरे पॉडकास्ट।
हम्म।
तो एक वीडियो जो स्टूडेंट देखता है बारह पंद्रह मिनट की, उसके पीछे शायद पूरे एक दिन या दो दिन लगे होते हैं, तब जाकर उससे भी ज़्यादा सर आराम से लगते हैं।
हाँ। कभी कभार उससे भी ज़्यादा लगते होंगे पक्का। ठीक है सर। तो सर मतलब आपका बचपन कैसा रहा?
हम्म, बिल्कुल।
मतलब कोई स्ट्रगल लाइफ थी, मिडिल क्लास फैमिली थी, लोअर क्लास फैमिली, क्या लाइफ के स्ट्रगल्स थे या जैसा अच्छा नॉर्मल लाइफ जी आपने, ऐसा कुछ रहा?
सर मैं तो बोलूँगा कि आप मिडिल क्लास फैमिली से हैं, बट ऐसे स्ट्रगल्स मेरे जो पेरेंट्स हैं उन्होंने फेस कभी होने नहीं दिए, क्योंकि पेरेंट्स ने हमेशा से ये कहा कि ये काम है, इसको कर ले जैसा तेरे से हो रहा है। कभी ऐसे नहीं बोला कि मार्क्स कम क्यों आ रहे हैं, ये क्यों हो रहा है, ये कैसे हो रहा है।
हम्म।
तो वो जो था ना जेई का, वो कभी पेरेंट्स ने नहीं बोला, क्योंकि मैं राजस्थान के एक शहर से हूँ, अलवर से। तो राजस्थान में जो होता है ना उसका एक वो होता है कि कोटा जाना है। तो मेरे पेरेंट्स ने बोला कि यार तू कोटा जा, तू कुछ भी कर, तू कोटा जा।
हाँ। ठीक।
बट बट मतलब ऐसा था कि मैंने बोला कि नहीं, कोटा जो है वो आ, अपने को शायद सूट नहीं करेगा, मेरे साथ वो वाइब नहीं बन पाएगी, क्योंकि मुझे ऐसा था कि मैं कहीं से भी पढ़ लूँगा बट कोटा में जाऊँगा, पेरेंट्स से अलग होऊंगा, और बहुत सारी चीज़ें होती हैं ना जो हम उस टाइम पे थॉटते हैं घर पे।
हम्म। अच्छा, मतलब घर के पास साथ रहना था आपको?
हाँ, उस टाइम पे मेरा बिल्कुल ये था कि कोटा जाऊँगा पता नहीं क्या होगा, और थोड़ा सा ऐसे एंग्जाइटी डर लगता था उस टाइम पे, तो वो सब चलता रहता था।
हम्म।
पर हाँ कि पेरेंट्स ने सपोर्ट दिया, पेरेंट्स का कोटा जाना है तो कोटा जा, यहाँ से करना है यहाँ से कर, तेरी मर्जी है, तू डिसाइड कर। ऐसा कभी मेरे से नहीं बोला कि हाँ फोर्स नहीं करा।
हम्म। फोर्स नहीं किया। तो आपके यूट्यूब के बारे में कुछ कहते हैं वो, या क्या उनका क्या रिएक्शन? अब तो ऑब्वियस बात अच्छा होगा, इनिशियली क्या था?
<laughs> बिल्कुल। इनिशियली मैं ऑनेस्टली बताता हूँ कि जब ये स्टार्ट करा था, कोविड का टाइम था, घर पे ना एक हमारे जैसे सेकंड फ्लोर पे एक अलग से छोटा सा कमरा है, तो वहाँ पर दीवार के वहाँ पे फ़ोन रख के ना मैं वीडियो शूट करता था उस टाइम पे।
हम्म। अच्छा।
घर पे किसी को नहीं पता था, तीन से चार महीने तक किसी को नहीं पता था। चौथे पाँचवें महीने पे मेरी सिस्टर है बड़ी, उनको पता चला, और फिर वहाँ से पेरेंट्स को पता चला। मैंने कभी नहीं बताया था उस टाइम पे, क्योंकि मुझे डर लगता था।
हाँ।
मैं कहता था हम क्या कर रहे हैं, हम एक राइट डायरेक्शन में हैं या नहीं है।
हम्म।
बट उसके बाद जब धीरे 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 चीज़ें चलती गई तो फिर पेरेंट्स को लगा कि सही है, सही चल रहा है।
तो इनिशियली जब जिस दिन पहले दिन पता लगा तो उनका क्या रिएक्शन?
उनका रिएक्शन ये था कि ये क्या है <laughs> मतलब एक वही होता है ना कि ये क्या है, क्यों है, क्यों करना है।
हाँ।
तो फिर मैंने समझाया कि ऐसे ही है, ट्राई कर रहा हूँ, ऐसा कुछ नहीं है। मतलब मैंने उनको ये बोला ऐसे नहीं, कॉलेज तो चल ही रहा है, कॉलेज चल रहा है, ऐसा कुछ नहीं है कि मैं यही कर रहा हूँ, मैं तो बस इसको एक दो घंटे देता हूँ बस, ज़्यादा दिन का कुछ नहीं लगता।
हम्म। हम्म।
फिर पेरेंट्स को लगा ठीक है, अगर कॉलेज में कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही, कॉलेज चल रहा है, तो फिर कोई इशू नहीं है।
यस।
तो बाद में ज़रूर इशू आया था जब मैंने प्लेसमेंट छोड़ने के लिए बात कही थी। <laughs> मैंने कहा था कि हाँ कि प्लेसमेंट नहीं करनी, तो पापा बोलते हैं तो गवर्नमेंट जॉब की प्रिपरेशन कर लेना।
अच्छा।
मैंने कहा नहीं ये भी नहीं करनी, ये जो एजुकेशन का सेक्टर है ये पसंद आ गया है और अब यही करना है।
हम्म।
क्योंकि सर बात ऐसी है ना कि आ, मेरे को पैसों का नहीं पता, अमाउंट का नहीं पता और कितने पैसे कोई कि, कितना कमा सकता है वो नहीं सोचता।
हम्म।
बट एक स्टूडेंट जब आता है और बोलता है ना कि यार भैया आपकी वजह से ये हो गया, आपकी वजह से वो हो गया, तो फिर वो लगता है कि वर्थ इट है, तो वो फीलिंग है।
यस। तो अभी आप मतलब आपका अगर मैं ऐसे पूछूं कि इनकम सोर्स अभी क्या है, तो वो यूट्यूब का एडसेंस ही है।
हम्म। हाँ, यूट्यूब का एडसेंस और थोड़ी बहुत ब्रांड डील्स जो कि हम बहुत मिनिमम लेते हैं, बट कभी कभार लेते हैं।
तो अभी आपका कोई पेड कोर्स नहीं आया है, कुछ नहीं?
नहीं, पेड कोर्स वगैरह कुछ नहीं है अभी।
ठीक है। तो सर ये मतलब अगर मैं ऐसे बोलूँ कि यूट्यूब पे आपने कहा कि मैंने प्लेसमेंट छोड़ दी, तो एक बहुत अच्छे कॉलेज से इंजीनियरिंग करने के बाद प्लेसमेंट भी छोड़ देना, तो आपको क्या लगता है ये रिस्क है या आप श्योर शॉट हो कि नहीं आपको कामयाबी मिलेगी मिलेगी?
हम्म। बिल्कुल।
बच्चों का प्यार तो है ही, वो तो दिखता है सर वीडियोस के व्यूज़ पे, कमेंट पे वो हमको जज कर लेते हैं।
हम्म, बिल्कुल। हम्म, बिल्कुल।
बट आपको क्या लगता है कि ये आपने एक गैम्बल किया है या नहीं? मुझे पता है कि ये यही फील्ड है जिसके लिए मैं बना हूँ।
अ, सर जैसे मैंने आपको बताया, जब मैं आया था ना कॉलेज के अंदर तो एक माइंडसेट क्लियर था कि कॉलेज के अंदर आना है तो प्लेसमेंट के लिए नहीं आना, प्लेसमेंट देख के कॉलेज के अंदर नहीं आना, कॉलेज आना है लोकेशन से कि हम वहाँ पर लोगों से मिल सकें, हम कनेक्शंस बिल्ड कर सकें, हम कुछ चीज़ों को एक्सप्लोर कर सकें।
हम्म। यस।
तो ऑब्वियस सी बात है ये रिस्क है, बट मेरे को लगता है कि ऐसा भी नहीं है कि आंख बंद करके ली गई रिस्क है, थोड़ी सी कैलकुलेटेड रिस्क है, ऑब्वियस सी बात है।
हाँ बिल्कुल।
तो हाँ, तो एक चीज़ है कि यूट्यूब <clears throat> हमेशा रिस्क ही रहेगा। कोई भी यूट्यूब कर रहा है तो उसको ये नहीं पता कि सर कल क्या होगा, परसों क्या होगा।
जैसे लाइक टिकटॉक बंद हो गया।
टिकटॉक बंद हो गया, ये तो सर बहुत नॉर्मल चीज़ें हैं, ये ये रिस्क है।
हम्म।
बट अब इस समय पर सर इतना कॉन्फिडेंस खुद पे है कि हम ये चीज़ों को, मतलब अगर ये भी बंद हो जाए ना तो कुछ ना कुछ खुद से कर देंगे, बट इतना है।
यस बिल्कुल।
क्योंकि सर वो ध्यान है जब कॉलेज के एग्ज़ाम चलते थे तो एग्ज़ाम हमारे चल रहे हैं कॉन्टीन्यूस, और यूट्यूब पे भी क्लासेस और ऐसे ये चलती रहती थी, तो उस टाइम पे ध्यान है मैं दो या तीन महीने सिर्फ चार घंटे की नींद लिया हूँ और चार घंटे की नींद ले लेके कवर करा है, तो पता है कि कैसे करते हैं ये चीज़ें।
हम्म। हम्म। <laughs> हम्म।
तो अब वो डर नहीं है कि कैसे होगा।
सर मैं बड़ा क्योंकि मैं इंजीनियर से बहुत, मैं ऑल तो मैंने कभी ना इंजीनियरिंग की पढ़ाई की ना मैंने इंजीनियरिंग का कोई एग्ज़ाम दिया, क्योंकि मेरा इंटरेस्ट ही नहीं था ये।
हम्म। हम्म। हम्म।
मैं साइंस स्टूडेंट ही था, बट मैंने कभी किया ही नहीं।
हम्म।
मैंने ग्रेजुएशन की, बीएससी की, उसके बाद एमएससी करी।
बिल्कुल। हम्म।
बट मैंने बहुत सुना है इंजीनियर्स के बारे में कि उनकी हॉस्टल लाइफ बहुत अजीब रहती है।
हम्म। बिल्कुल।
बट मुझे आपके <laughs> ऐसा फेस से लग रहा है कि आप बहुत शरीफ स्टूडेंट रहे हैं।
आ, सर इंजीनियरिंग का तो क्या बताऊँ मैं आपको।
हाँ मतलब मैं जानना चाहूँगा आपकी कैसी हॉस्टल लाइफ थी और आपके दोस्तों की कैसी थी, कुछ फ़र्क था?
इंज नहीं सर, इंजीनियरिंग में ना मैं आपको बताता हूँ, जब आधी तो सर हमारा कोविड की वजह से लेवल अप था, लेवल अप था।
हाँ, यस।
बट जब आए थे कॉलेज के अंदर कोविड के बाद, तो ऑब्वियस सी बात है कि मुझे कहीं ना कहीं कॉलेज लाइफ को थोड़ा सा सेक्रीफाइस करना पड़ा था ड्यू टू यूट्यूब, क्योंकि पता है कि आपको यहाँ पर टाइम देना है, आपको वो सब भी टाइम देना है।
हम्म।
बट हाँ, हॉस्टल लाइफ बहुत अच्छी होती थी और हॉस्टल लाइफ की तो बहुत सारी चीज़ें जो कि चलती रहती हैं, और अभी भी जो दोस्त हैं हॉस्टल्स के वो तो अभी भी ऑन कॉन्टैक्ट हैं।
हम्म। कोई ऐसी कोई कहानी हॉस्टल की जो आपको बड़ी वियर्ड सी याद हो, अजीब सी?
अ, सर वियर्ड सी तो सर सारी चीज़ें वहाँ वियर्ड ही होती हैं।
<laughs> ये तो
आपको बताता हूँ, मतलब वियर्ड एक सर वो होता है परफ्यूम जैसे हमारा होता है, और आपको पता है परफ्यूम को स्प्रे करेंगे, लाइटर लगाएंगे तो आग लगती है।
हाँ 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 हाँ। हाँ हाँ बिल्कुल। हाँ।
तो वो हर किसी के गेट में, जैसे कि गेट नॉक करा, किसी गेट नहीं खोला तो उसके गेट पे पूरा परफ्यूम डाल दिया और उस किसके गेट पे आग लगा दी, ये हॉस्टल के गेट पे आग लगा दी ये।
हाँ, हॉस्टल के गेट।
और रैंडमली कुछ उसने कुछ नहीं करा बट रैंडमली ये चीज़ कर दी, तो ये तो बहुत नॉर्मल था। तो ऐसी चीज़ें बहुत हुई हैं।
सर आप यूट्यूब पे एक सिंगल फेस हैं और अ, मैं देख रहा हूँ बहुत ज़्यादा बच्चे प्यार देते हैं आपको, बहुत अच्छे व्यूज़ आ रहे हैं वीडियोस पे।
हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल।
तो कभी कोई कंट्रोवर्सी वगैरह हुई इस चीज़ को लेके कि यार ये बंदा अभी खुद तो कॉलेज में है, या कोई और नेगेटिव पब्लिसिटी, किसी ने कुछ नेगेटिव कमेंट्स किए हो, कुछ कंट्रोवर्सी हुई हो?
हम्म। सर बेसिकली मैं बताऊं तो ऐसे तो कंट्रोवर्सी किसी और कंटेंट क्रिएटर के साथ नहीं हुई।
हम्म।
अगर किसी ने कभी कभार, जैसे कि कुछ कंटेंट क्रिएटर ने कभी कभार ऐसा पोस्ट कर दिया कि आ, ये तो हमारे कंटेंट को देखकर कंटेंट बना रहे हैं, ऐसे कुछ हो जाता है ना।
ऐसा हुआ था?
हाँ, ऐसा कुछ नॉर्मलाइज, वो तो सर <laughs> जाने दो, पुरानी बातें हैं।
किसके साथ? अच्छा अच्छा, मुझे बाद में बताना, लेकिन ठीक है।
<laughs> हाँ हाँ, वो तो पुरानी बातें हैं, पर
अच्छा वैसे यहाँ किसी का नाम लिखा मैं ले नहीं रहा हूँ, उन्हीं के साथ हुआ क्या?
<laughs> किन का नाम लेगा सर, मुझे आइडिया नहीं है।
<laughs> ये ये जो नाम लिखा हुआ है।
कहाँ पे सर? हाँ सर, वो भी, हाँ वो वो भी हुआ था, हाँ कि इनके साथ।
अच्छा। अच्छा ये क्या हुआ था? हम नाम नहीं डाल रहे, पर ये इनके साथ क्या हुआ था?
<laughs> सर ये हुआ कुछ नहीं था कि मतलब आ, उनको चाहिए था कि आप ना हमारा या तो प्रमोट कर दो आकर, कि आप मतलब वो क्या ना कि इंटेंस प्रमोशन पे आए थे कि आप यूट्यूब पे जो सारे मार्केटिंग है कैंपेन, जिनके पास भी अच्छे व्यूज़ हैं आप उनको पकड़ो, उनसे करो मार्केटिंग कर दो।
चल रहा था अभी। हाँ।
अब उनको अपना एक बुक थी जो करानी थी, एक उनका डीपीपी मॉड्यूल था आई I T करके।
समझ गया, ठीक है।
तो फिर उसके बाद मैंने कहा मेरे को सेंड करा दो, मेरे पास आ गया वो मॉड्यूल, मैंने रिव्यू करा, मुझे पसंद नहीं आया। मैंने उनको बोला कि यार this is not the quality जो हम, मैं ऑनेस्टली बताता हूँ, जे हाँ मैंने बोल दिया ये जेई एडवांस की क्वालिटी नहीं है, तो मैं ये स्टूडेंट को ऐसे सजेस्ट नहीं करूँगा कि आप बोल दो।
हाँ। ये आपने बोल दिया, बहुत बढ़िया। हाँ।
तो फिर उन्होंने, उनका ये था कि बट स्टूडेंट्स को पसंद है, स्टूडेंट्स ले रहे हैं। मैंने कहा बट देखो ना कि एक जेई एडवांस की आप बात कर रहे हो, जहाँ पर आप जेई एडवांस की बात करते हो तो क्वालिटी बहुत डिफरेंट होती है इससे। तो मैं यहाँ पर खड़े होकर ये नहीं बोलूँगा कि आ, ये बिल्कुल एक्यूरेट है, फिर चाहे आप इसके लिए मेरे को एक लाख लो दो करोड़ दो, उससे फ़र्क नहीं पड़ता।
हम्म। पर ये कंट्रोवर्सी तो नहीं हुई। आपने आपने कहा
कंट्रोवर्सी नहीं हुई। उसके बाद सर कुछ चीज़ें उनके मैनेजर के थ्रू होती हैं। फिर उसके बाद सर उस टाइम पे हमारे जो टेलीग्राम चैनल थे उसके ऊपर मतलब जो आपको भी पता है सर, जो एडटेक के अंदर कुछ ब्रांड्स हैं उनके पास अपनी वो होती है पूरी कॉपीराइट टीम करके, जो कि लीगल टीम होती है।
यस यस
तो उसी चीज़ के बाद हमारे पास आया था कि जो हमारे टेलीग्राम पे थे उसके ऊपर स्ट्राइक्स आई, तीन स्ट्राइक्स कॉन्टीन्यूसली, और सारा कंटेंट मैंने ये गया भी था मैं चैनल के ऊपर अपने, और मैंने कहा कि यार देखो ये इस जगह पे आई है, और वो क्या थी वो मैंने अपने वीडियो की लिंक शेयर कर रखी थी, उसके ऊपर कॉपीराइट स्ट्राइक मुझे समझ नहीं आता लीगल प्रोसेस क्या होता है, हमें तो सर आता नहीं है समझ में।
हाँ।
तो फिर मैंने कहा कि अब वो टेलीग्राम हो गया बंद हो गया, हम नया बना लेंगे, बात खत्म।
हाँ।
तो इतना हुआ था। मैंने वीडियो अगर मैंने बोला था, मैंने उधर भी नाम नहीं लिया, मैंने कहा कि हाँ कि ऐसा हुआ था एंड मैं नया टेलीग्राम बना रहा हूँ, अब आ जाना।
सही है। हम्म।
तो वो आ गए थे लोग फिर से, जेन्युइन ऑडियंस थी तो कोई इशू नहीं आया।
बहुत बढ़िया।
ये था बिल्कुल
बहुत बढ़िया। आपने मतलब उस कंट्रोवर्सी को आगे बढ़ाया ही नहीं।
बिल्कुल
सर आप बच्चों को मोटिवेट करते हैं, आप खुद कैसे होते हैं?
बिल्कुल। सर <laughs> ये तो मतलब ऐसा है कि कभी कभार तो लगता ही है डीमोटिवेशन, बट सर पता है एक चीज़ थी, मैं एक इसके एक, एक स्टोरी बताता हूँ सर शॉर्ट में।
बिल्कुल सर, बिल्कुल।
अ, जैसे टेंथ था ना, तो एक टीचर थे मेरे, सगाई राज सर, एक टीचर थे नाइन टेंथ के अंदर, उन्होंने बहुत एनकरेज करा और उन्होंने ये बोला कि यार तू कर सकता है, तू कर सकता है।
अच्छा।
ऐसे होता है ना जो टीचर आपको बहुत यहाँ से यहाँ ला देते हैं, वो वो थे मेरे लाइफ के लिए।
हम्म यस।
तो जब मैं टेंथ से इलेवंथ में आया ना, तो मैं थोड़ा सा ऐसे हो जाते हैं कि हम बिखर जाते हैं क्योंकि एक नई क्लास है, सब चीज़ें नई हैं और इधर उधर बहुत ऐसी चीज़ों में चले गए जहाँ पे मैं जाना नहीं था, बट ऐसा हुआ। फिर उसके बाद क्या हुआ ना कि इलेवंथ का रिजल्ट आता तो मेरे को ध्यान है उस टाइम पे इलेवंथ पे, ये मैंने यूट्यूब पे बताया हुआ कि फिफ्टी फाइव परसेंट आई थी इलेवंथ के अंदर, इलेवंथ के अंदर।
इलेवेंथ में, और आपने ट्वेल्थ में ninety nine point nine percentile score किया।
हाँ ट्वेल्थ वो, हाँ जेई मेन के अंदर वो आया था।
और वाह।
तो मतलब इलेवेंथ के अंदर ये परसेंटेज थी। फिर उसके बाद ना रेंडमली वो सर स्कूल में स्कूल जाता था तो सर मेरे को बुलाते हैं एंड मुझसे बोलते हैं कि प्रशांत क्या चल रहा है। मैंने कहा कि सर कुछ नहीं, ऐसे आ, कुछ इश्यूज़ हैं ऐसे ऐसे करके।
हम्म।
एंड then उनका एक वर्ड था जो मेरे को लगता है कि जिसने मेरे को भी थोड़ा एनकरेज मोटिवेट करा, और वो वर्ड मेरे को याद है।
हाँ।
आ, वो वर्ड ऐसे थे कि ये जो ज़िंदगी है, जो लाइफ है, ये तेरे हाथ में है, तू चाहे तो अभी बदल दे, तू चाहे तो कभी मत बदल इसको।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
तो वो मेरे को ऐसा लगा ना कि उसी टाइम पे कि ऐसे हिट कर जाता है कोई चीज़ की बोलते ही कि यार हाँ मेरे हाथ में है, अभी एक क्लास ख़राब हुई है, अब दूसरा कर लेंगे।
हम्म।
तो वो लाइन बहुत मोटिवेट करती है। और मैं स्टूडेंट्स को भी बताता हूँ, जो स्टूडेंट्स जेई नीट की तैयारी करते हैं ना, वो ये बोलते हैं कि भैया इलेवंथ ख़राब हो गई अब क्या करें।
यस।
तो मैं उनको बोलता हूँ यार तुम्हारे हाथ में, अगर अभी से भी करोगे तो भी बहुत ईजिली पॉसिबल है।
हम्म।
तो वो ही है, ये चीज़ मोटिवेट करती है सर बहुत ज़्यादा।
बहुत बढ़िया सर।
बिल्कुल।
तो आप मतलब जब कोई वीडियो बनाने जाते हैं कभी कभार ऐसा होता होगा सर मेरे साथ तो होता है कि हम खुद थोड़ा सा लो फील कर रहे होते हैं बट हमें पता है कि यार बच्चा हमारा वेट कर रहा होगा वो हमारी वीडियोस देख के खुश होगा।
हम्म। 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 बिल्कुल। बिल्कुल।
ऐसा कभी कुछ हुआ कि आप खुद अच्छा फील नहीं कर रहे लेकिन बच्चों के लिए आपने वीडियो आज एक अच्छे मूड में बनाई थी?
हम्म। अ, सर ऐसा तो बहुत बार होता है ऑनेस्टली, क्योंकि क्या होता है ना, जैसे जैसे आप अलग अलग चैनल बनाते जाते हो ना, तो पर मतलब डेली वीडियोस और लाइव जाना इंक्रीज होता जाता है।
हम्म। यस हम्म।
और उसके बाद ऐसा लगता है ना कभी बार, जैसे एक बार मैंने करा था और ये अभी की बात है, जब अभी आप टेंथ बोर्ड के एग्जामिनेशन की बात है, शायद फेबररी के अराउंड की बात हो गई है, फेब मार्च की बात थी। तो जब बोर्ड स्टार्ट होने वाले थे एंड मुझे एक सब्जेक्ट के ऊपर वीडियो बनानी थी और उस टाइम पे फीवर, तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई थी।
हम्म।
बट उस टाइम पे ऐसा था कि मैंने ना उनको प्रॉमिस कर दिया था चार दिन पहले ही टेलीग्राम पे, मैंने उनको प्रॉमिस कर दिया था कि यार इस दिन तुम्हें ये वाले सब्जेक्ट की ये पूरी चीज़ मिलेगी, पूरा रोड मैप मिलेगा और तुम ऐसे पढ़ लेना।
हम्म।
फिर उसके बाद था कि बिल्कुल तबीयत ख़राब थी, बट करा कि ठीक है कोई नहीं, अ, करते हैं जल्दी जल्दी, जितना अपन अपना बेस्ट दे सकते हैं करते हैं।
हम्म।
तो सर वो तो करा, और सर आपको भी देखा है वो तो ख़राब गले में पढ़ाते हुए।
हाँ वो <laughs> ठीक है सर एक रैपिड फायर राउंड खेलेंगे हम।
तो बिल्कुल।
आपको अ, बिना सोचे समझे ज़्यादा बस आंसर देना होगा।
हम्म।
सर ऑनलाइन या ऑफलाइन?
ऑनलाइन है ऑफलाइन? Sir online, online.
कोई एक चीज़ चुनना हो तो ऑनलाइन। आपका favourite subject?
Favourite subject sir physics, every day physics.
क्या आपने कभी कोई कमेंट डिलीट किया यूट्यूब पे?
बिल्कुल।
कैसे कमेंट थे वो?
सर कमेंट ना मतलब ऐसे कोई प्रॉब्लम नहीं है, जैसे अगर आपको कोई बता रहा है कि ये चीज़ करनी है वो अच्छे लगते हैं, बट सर जब डायरेक्ट ही गालियों पे आ जाते हैं <laughs> तो मैं मुझे समझ नहीं आया कि सर कोई बच्चे ने लेक्चर देखा और उसको लेक्चर पसंद नहीं आया तो फिर वो <laughs> ऐसे शब्द क्यों लिखना है, मुझे वो बिल्कुल भी क्लियरली समझ नहीं आता कि उसके पीछे।
हाँ। हाँ ये हम्म। मुझे हाँ बच्चे होते नहीं है सर वो हाँ यस।
हाँ वो शायद ये भी हो सकता है, बट वो रीज़न मुझे बिल्कुल क्लिक नहीं करता कि मैं कहा भाई तुम आए हो अभी और तुम मेरा लेक्चर देख रहे हो दो घंटे और लेक्चर देखने के बाद तुम ये बोलते हो, बहुत बढ़िया।
हम्म। हम्म।
तो वो एक था।
आपका हिडन टैलेंट जो नहीं पता किसी को बड़ा पता चल जाएगा।
हिडन टैलेंट, हिडन टैलेंट तो सर ऐसे तो कुछ खास नहीं है, बट हाँ डांसिंग का शौक था उस टाइम पे।
अच्छा है, है कोई वीडियोस आपकी यूट्यूब पे कहीं?
नहीं सर यूट्यूब पे नहीं है, स्कूल में बहुत करा है।
अच्छा इंस्टा पे भी नहीं है पुरानी?
नहीं नहीं नहीं
या डिलीट कर दिया आपने फेमस होने के बाद?
सर <laughs> डिलीट नहीं, नहीं नहीं सर वो हटा दी, मतलब हटा भी क्या दी मैंने, इतनी डाली भी नहीं थी एक दो।
कई कई लोग कर देते हैं। अच्छा लेकिन थी।
हाँ बहुत पहले, बहुत पहले।
अच्छा ठीक है ठीक है। सर आपने सबसे ज़्यादा एडवेंचरस चीज़ आज तक क्या की है?
हाँ। एडवेंचरस तो सर आ, मैं बोलूँगा कि हमने आ, सबने राफ्टिंग करी थी, वो बहुत एडवेंचरस थी ऋषिकेश में, और उस दिन बारिश आ रही थी, बारिश में राफ्टिंग अलाउड नहीं होती, हमारी लास्ट थी कि तुम तुम करके आ जाना बस, और हम कॉलेज के चार पांच लड़के थे, तो उनने बोला इनको तो क्या ही होगा <laughs> इनको तो ज़्यादा नहीं, मतलब सर वो बहुत खतरनाक फेज था, क्योंकि उसमें ना आपको ऐसा था कि आप पता नहीं बाहर आओगे या नहीं आओगे, क्योंकि कोई बोट नहीं थी, हम अकेले राफ्टिंग में थे और उन्होंने कहा कि चलो अब कर लो, तो वो एक बहुत इंटरेस्टिंग था।
ऋषिकेश। ओ। हाँ। हाँ। <laughs> तो कुछ हुआ कोई बाहर बाहर गिरा? हाँ। खतरनाक तो है। हाँ। हम्म। सबसे एक्सपेंसिव स्टूपिड चीज़ जो आपने आज तक खरीदी हो और आपको लगा हो यार ये क्या खरीदा मैंने?
सर ऐसे ना एक्सपेंसिव चीज़ मैंने ज़्यादा ली नहीं।
या कोई चीज़ खरीदी हो जो आपको लगा हो यार ये तो यूजलेस है चाहे वो एक्सपेंसिव ना हो।
सर ऐसे तो आ, कोई चीज़ है नहीं मतलब आ, मैं बोलूँगा कि बहुत बार हमने ना एक्सपेंसिव वो लिए थे माइक्स एक्सपेंसिव माइक्स लिए थे और मतलब कुछ ऐसे कंपनीज़ के माइक्स लिए थे जो एक्सपेंसिव थे बट मेरे को वो क्वालिटी नहीं मिली उनमें सर मुझे लगा कि यार ये क्या है तो वही था।
हाँ।
बाकी ऐसे
तो अभी वैसे आप कौन सा माइक यूज़ करते हो?
अभी तो सर रोड का माइक है रोड का रखा है।
रोड का माइक यूज़ करते हो, ठीक है। आ, सर आपका कोई सपना जो पूरा होना बाकी है अभी?
सपने तो सर बहुत हैं।
बहुत हैं।
<laughs> बहुत हैं।
अभी तो आपकी एज बहुत क्या एज है सर वैसे आपकी?
ट्वेंटी वन।
अरे सर अभी तो बहुत सपने होंगे आपके।
बिल्कुल तो सर सपने तो अभी तो बहुत हैं बट यही है कि आ, कैसे एक स्टूडेंट की मदद की जा सके।
हम्म।
अभी तो यही है कि अभी जो टेम्परेरी गोल है वो यही है कि हर एक एस्पेक्ट में मैं सोच रहा हूँ, मैं यहाँ पर सिर्फ पढ़ाई की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं यहाँ पर बोल रहा हूँ उनकी जो पर्सनल प्रॉब्लम्स हैं उनको भी क्या कैसे डील किया जा सके, क्योंकि आपको सर मतलब पता ही होगा एक स्टूडेंट कितनी सारी चीज़ें फेस करता है।
ठीक है। हम्म। हाँ।
अगर एक आई I T JEE की प्रिपरेशन कर रहा है तो वो क्यों सुसाइड कर रहा है, क्यों वो प्रॉब्लम लगी हुई है, तो उस चीज़ का रीज़न और उसका सोल्यूशन ढूंढने के पीछे बस सर लगा रहते हैं, यही है।
यस। हम्म। बिल्कुल। सर सबसे ज़्यादा मेमोरेबल कमेंट जो आपको याद रह गया हो?
मेमोरेबल कमेंट सर स्टूडेंट कोई भी प्यार से लिखता है ना सर, बहुत अच्छा ही लगता है, क्योंकि मैंने देखे हैं कि 99% से भी ज़्यादा कमेंट बहुत अच्छे होते हैं।
हम्म।
स्टूडेंट अप्रिशिएट करते हैं ना जब, मतलब अगर आपका कोई दो ढाई घंटे का तीन घंटे का लेक्चर है उस पर कोई लिखता है कि सर अभी तक कुछ समझ नहीं आया था, स्कूल के अंदर पढ़ लिया था, बट आपके इस लेक्चर से बस आ गया सब समझ में, तो वो था हिट।
यस। हाँ। हम्म।
तो वो वैसे उस टाइप के कमेंट सारे अच्छे लगते हैं।
फिर भी कोई एक आध याद हो आपको?
नहीं सर यही था कि आपके हाँ कि स्कूल स्कूल में सर समझ स्कूल में, बट सर एक मेल था जो मुझे सबसे ज़्यादा प्यारा लगता है और जिसकी वजह से मैं थोड़ा मोटिवेटेड रहता हूँ, वो मेल ये था कि ना एक स्टूडेंट थी नीट की, नीट की तैयारी कर रही थी, वो अभी आया था 2022 की बात है, तो उनका सिलेक्शन नहीं हुआ था नीट के अंदर और वो बिल्कुल डिप्रेस थी।
यही वाले। का पढ़ाया हुआ समझ नहीं आया?
उन्होंने मेल के अंदर पूरा लिखा था कि प्रशांत भैया मैं पूरी की डिप्रेस थी और मुझे ना नीट के अंदर वो कोटा के अंदर तैयारी कर रही थी और उनका नहीं हुआ, तो पेरेंट्स को फेस तक नहीं कर पा रही थी।
हम्म।
बट भैया आपकी एक ये वाली वीडियो देखी, मतलब मैंने कोई मोटिवेशनल टाइप की एक वीडियो बनाई थी जिसके अंदर मैंने बताया था कि आप फेलियर नहीं हो, रियलिटी क्या है, तो कहती आपकी ये वाली वीडियो देखी थी एंड उसके बाद लगा कि यार पेरेंट्स को भी बता देंगे और इससे बेटर भी कर लेंगे, तो वो एक मेल था सर।
हाँ। हम्म। बहुत बढ़िया सर। सर अ, क्या कभी आपने ऐसी कोई वीडियो बनाई है जो सिर्फ व्यूज़ के लिए बनाई हो?
व्यूज़ के लिए सर पहले बनाई थी, बहुत पहले जब चैनल स्टार्ट करा था ना, तो आ, पहले मेंटोरशिप मेंटोरशिप का था, बट एक टाइम बाद ना मतलब ये काउंसलिंग वगैरह का ना व्यूज़ कम हो गए थे, तो उसके बाद सर वो जो होता है ना डेट अपडेट वाला कि एग्ज़ाम की डेट आ गई है, <laughs> एग्ज़ाम का रिजल्ट,
हम्म। हाँ हाँ अरे यार ये हमारे टीम के लोग बनवाते हैं मुझसे यार।
हाँ तो सर ये ये करा था सर, एग्ज़ाम की डेट आने वाला है, एग्ज़ाम आने वाला है सर, इसके ऊपर भी उस पर बनाई थी।
हाँ हाँ। ये तो व्यूज़ के लिए ही होती है, सही बात है।
हाँ
सर सबसे अच्छी एडवाइस जो आपको आज तक मिली हो?
सर वही थी टीचर की, मेरे मेरे टीचर की वही एडवाइस थी कि आप आपके हाथ में है, आप कभी भी कर सकते हो कोई भी काम।
हाँ बिल्कुल, यस। हम्म। यस। सर सबसे घटिया एडवाइस जो आपके आज तक कभी काम ना हुई हो?
घटिया एडवाइस सर इंजीनियरिंग लेके प्लेसमेंट लेना।
<laughs> मुझे लगा था आप यही बोलोगे।
सर सर उसके अलावा कोई ऐसी एडवाइस नहीं थी।
ठीक है। सर आपका लास्ट गूगल सर्च यहाँ की लोकेशन के अलावा उससे पहले आपका गूगल सर्च क्या था?
लास्ट को last Google search sir YouTube search तो सर आपका पॉडकास्ट देखा होगा मैंने।
अच्छा नहीं गूगल सर्च।
हाँ गूगल सर्च तो सर क्या ही करते हैं गूगल पे सर्च और सर कुछ नहीं लोकेशन से रिलेटेड ही होते हैं और तो।
<laughs> आप देख के बताओ क्या था। उसके उसके उससे पहले वाला।
उससे पहले वाला तो देखना पड़ेगा आप क्या क्या दिखवा रहे हो।
हाँ। <laughs>
सर मैंने किया हुआ है किया सेल्टोस न्यू मॉडल।
अरे वाह मतलब आने वाली है।
नहीं नहीं सर आने नहीं वाली वो मैं देख रहा था कि अभी वो दो तीन कार लॉन्च हुई थी ना तो मैं उनको देख रहा था कि कौन सी आई है।
अच्छा। अरे वाह बहुत बढ़िया सर।
हाँ कार का सर शौक है क्योंकि तो मैं देखता हूँ हम्म, बिल्कुल।
अच्छा बहुत बढ़िया सर। सर ऐसा कोई अभी कभी आज तक अभी आपने किसी की वीडियो कॉपी की है क्या?
वीडियो कॉपी तो नहीं करी सर बट रेफरेंसेस लिए हैं मैं ऑनेस्टली बताता हूँ।
हम्म।
बहुत सारे आ, न, मतलब चैनल से मैंने रेफरेंसेस लिए होते हैं कि कोई किसी का आपको कोई पोर्शन पसंद आता है ना कि ये वाला जो इसने बात करी है ये बहुत जेन्युइन है तो हाँ तो वो पोर्शंस मैंने लिए हैं।
हम्म बच्चों के काम आएगी। सर वैसे अगर मैं आपसे ये सवाल पूछूं कि मान लो कि कोई एक्स नाम का टीचर या एक्टर कुछ अच्छा कर रहा है और वाई नाम का टीचर या एक्टर उसको सेम रिप्रेजेंट कर देता है कहीं, तो क्या ये सही है गलत है?
हम्म। हम्म। सर अगर पूरी तरीके से कॉपी है तो एक तरीके से तो वो तो गलत ही होगा।
हम्म।
अगर आप हर एक चीज़ उठाकर डाल दोगे, जैसे कि अगर सर इमेजिन करो कोई आपने एक वीडियो बनाई साइंस के ऊपर, से साइंस स्ट्रेटजी बनाई, अगर मैं उसको पूरा का पूरा उठाकर और अपने चैनल पे अपने चाहे अपने अंदाज से बता लूँ, बट कंटेंट तो सर आपका, रिसर्च तो आपकी है।
हम्म। हम्म। और अगर नीचे क्रेडिट दे दें कि भैया क्रेडिट गोज टू this this.
हाँ अगर क्रेडिट दे दिया जाए तो सर एक बात अलग है, क्रेडिट दे दिया जाए तो चीज़ों को माना जा सकता है।
हाँ।
और फिर सर वो ना एक मैच्योरिटी होती है कंटेंट क्रिएटर की कि वो मान ले, क्योंकि सर मैं ऑनेस्टली बताता हूँ, एक चीज़ मेरी हुई थी, एक कंटेंट क्रिएटर थे, उनका नाम नहीं लूँगा, बट वो उन, उनके ना मैंने ऐसे रिप्रेजेंट करे थे उनके नोट्स, मतलब ऐसे ही उनका एक पेज नोट का मैंने एक वीडियो में समझाने के लिए कि देखो ऐसे नोट्स बनते हैं और आपको ऐसे बनाने हैं।
यस। हाँ ओके।
तो बट uh, उन्होंने फिर उसके बाद uh, मेरे को मैसेज करा कि आपने मेरा कंटेंट क्यों लिया। मैंने कहा अरे मैंने वहाँ पर बताया है कि ये मेरे नोट्स नहीं है, मैं तुम्हें समझा रहा हूँ कि नोट्स ऐसे बनाते हैं, ये मेरे पर्सनल नोट्स नहीं है।
हाँ हाँ।
बट हाँ फिर uh, उनमें मैच्योरिटी थोड़ी देर बाद समझा, फिर बात क्लियर हो गई।
ठीक है ठीक है। सर आपको कभी यूट्यूब पे मतलब ऐसा लगा है आने पे कभी नफरत सी होने लगी हो कि कोई फेज़ आया हो छोटा सा कि यार मुझे नहीं आना अभी यूट्यूब पे?
हम्म। सर फेस तो ऐसा मतलब आ, वही है कि सर जब लेक्चर आपके, हाँ एक टाइम सर ऐसा हुआ था जब आप चैनल का कंटेंट बहुत अच्छा बना रहे हो, मतलब ऐसा होता है ना कि मैंने मेन चैनल पे कुछ ऐसे कंटेंट बनाए थे जिसके अंदर मेरे बहुत दिन लगे थे, मतलब एक एक हफ्ता लगा था एक एक वीडियो बनाने के लिए, और कॉन्टिन्यूस आपकी तीन या चार वीडियो नहीं चल रही थी।
हम्म। यस।
उसके बाद ऐसा लगता है कि यार छोड़ दो, ये इसमें क्या करेंगे, क्योंकि यूट्यूब यही है, कभी ऊपर कभी डाउन कभी डाउन।
हम्म। हाँ। ये तो चलता रहता है।
तो फिर ऐसा लग रहा था कि यार अब क्या करूँगा बनाकर, और इतने टाइम से व्यूज़ तो आ नहीं रहे हैं, तो इससे अच्छा तो कुछ और ही कर लो, इसमें तो व्यूज़ आ नहीं रहे हैं।
हम्म।
बट हाँ वही था कि पेशेंस रखा, बनाते गए।
हम्म। ये बहुत ज़रूरी है। और शायद ये सिर्फ यूट्यूब पे नहीं है, ये लाइफ का एक हिस्सा ही है जहाँ फेज आते रहते हैं।
हम्म। हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
ठीक है सर, एक येस और नो वाला राउंड करेंगे जिसमें आपके पास ये है, आप कैमरे में देख के येस और नो में आंसर देंगे, और अगर आप चाहें तो उसके ऊपर आप आ, कुछ एक्सप्लेनेशन भी दे सकते हैं।
अच्छा। ठीक है। बिल्कुल।
सर, कभी आपके ऐसा हुआ है कि आपके फेलो, आपके टीम मेंबर के साथ आप डिसएग्री थे और आपको उनको मारने का मन किया हो,
मारने का कैसे सर मतलब?
मतलब जान से मारने का?
नहीं सर, जान से मारने का तो नहीं, पर सर हाँ हाँ बिल्कुल फिजिकली मारने का सर बिल्कुल।
<laughs> अच्छा, वैसे मुक्का वुक्का मारने का, तो ऐसा कोई किस्सा?
आ, सर बेसिकली क्या है ना कि मैं आपको बता दूँ, मैंने आपको बताया जब स्टार्ट हमने करा था ना तो मेरे साथ दो मेरे फ्रेंड्स थे जो कॉलेज से, वो अभी भी हैं, तो मैं बहुत फ्रैंक हूँ उनके साथ, मुझे कुछ करने का वो नहीं हुआ।
हाँ। हम्म।
बट जब वो कुछ ऐसा आइडिया बताते हैं ना कि यार एक काम करते हैं, ये जो कोर्स है एक हम कोर्स लॉन्च करते हैं और इस कोर्स को ना हम इस तरीके से बना देंगे और इसका मतलब वो कोर्स से कुछ मिल नहीं रहा स्टूडेंट को एक्स्ट्रा, वो कुछ ऐसा बताते हैं, तो फिर मैं उनको बोलता हूँ कि यार अपने एथिक्स में स्ट्रॉन्ग नहीं रह रहे, क्या कर रहे हो।
हाँ। बहुत बढ़िया।
तो वो एक चीज़ थी सर।
क्या आप कभी किसी ऐसी कंट्रोवर्सी में आए जो झूठी थी,
झूठी थी सर।
मतलब गलत कंट्रोवर्सी हो गई हो किसी कोई आपके ऊपर?
सर वही था एक, जो मैंने आपको अभी बताया कि एक नोट्स वाला था और फिर वो सॉर्ट हो गई, तो हाँ इसका आंसर यस ही है, बट हाँ
अच्छा, ठीक है, ठीक है। स्टूडेंट के साथ कभी कोई कंट्रोवर्सी हुई है क्योंकि आपकी एज बहुत कम है?
स्टूडेंट्स के साथ नहीं हुई, नहीं नहीं।
कभी नहीं हुई। सर वैसे ये एक सवाल यहाँ है नहीं, क्योंकि आपकी एज बहुत कम है तो बच्चों के मैसेज तो आते होंगे, खासकर फीमेल्स के।
हम्म हम्म हम्म। <laughs> नहीं सर ऐसा कुछ नहीं है सर।
नहीं देखो क्या होता है, क्योंकि देखो मुझे ऐसा लगता है, मैं इसको इन that way नहीं पूछ रहा, मैं ऐसा मानता हूँ कि जो बच्चा होता है ना वो कहीं ना कहीं डॉक्टर, इंजीनियर, टीचर, इन सबसे बहुत प्रभावित हो जाता है कभी कभार।
हाँ। हम्म। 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 बिल्कुल बिल्कुल।
और खा और आप जैसे आप यूट्यूब पे बहुत फेमस हो रहे हैं तो कहीं ना कहीं कभी कभार कुछ ऐसे ऐसे, जब मैं इनिशियल डेज पे था तो कई बार लड़कियां आती थी तो मैं उनको बहुत प्यार से समझाता था कि नहीं बेटा आपकी पढ़ने की उम्र है, शायद आप ऑफलाइन में नहीं है ऐसा तो आपके सामने ना हुआ हो, बट कोई मैसेज डीएम तो आए होंगे।
बिल्कुल। हम्म। हम्म। ऑफलाइन में हाँ, बट नहीं सर ऐसे हाँ सर इंस्टाग्राम वगैरह पे मैसेजेस, मैसेजेस तो सर बहुत आते हैं, बट पता है क्या सर क्या है कि इमेज जो है ना, अगर आप किसी भी स्टूडेंट से अगर मेरी इमेज पूछोगे तो प्रशांत भैया हैं, और वो ना पता नहीं ऐसा क्यों है, बट जैसे मैं स्टूडेंट से सेमिनार्स में मिलता हूँ ना तो वो डरते हैं मुझसे।
हाँ हाँ, वही मैं पूछ रहा हूँ। हम्म। भैया आए पीछे। हाँ। अच्छा।
अगर एक कोई स्टूडेंट देख रहा है तो ऐसे डरा मत करो और मुझसे मिलके, वो बहुत डरते हैं, क्योंकि क्या हुआ ना उन्होंने मेरी मोटिवेशन की खतरनाक वाली वीडियोस देखी हुई हैं, तो उन्हें लगता है कि प्रशांत भैया तो अभी चिल्ला देंगे अगर मैं नहीं पढ़ रहा हूँ तो, तो उनको डर लगता है।
<laughs> हाँ। हम्म।
मैंने भी देखा सेमिनार्स के अंदर, तो एक सेंस ऑफ रिस्पेक्ट के तौर पे हमेशा रहता है जितने भी मैं स्टूडेंट से पर्सनली मिला हूँ।
यस। हम्म, ठीक है।
जी।
सर कभी आपने अपना फेम का फ़ायदा उठा के डिस्काउंट लिया कहीं?
डिस्काउंट नहीं सर, डिस्काउंट नहीं लिया, नहीं।
कभी नहीं लिया। किसी ने ऑफर तो किया ही होगा पक्का।
सर मतलब ऐसे तो कोई, जैसे अगर कहीं हम बाहर भी जाते हैं ना तो मैं मेजरली मास्क पहन के जाता हूँ।
अच्छा मास्क पहन के जाते हो आप।
हाँ मैं कभी, क्योंकि मुझे ना थोड़ा पर्सनल लाइफ और इसको थोड़ा अलग रखने की है, क्योंकि बहुत बार ऐसे इंसिडेंट हो कि स्टूडेंट देखो सर आप पहचान जाते हैं, मैं ऑनेस्टली बताता हूँ, क्योंकि मेरे को बहुत शौक है मेट्रो में ट्रैवल करने का।
हाँ। हम्म बिल्कुल।
अब मैं मेट्रो में बहुत बार गया हूँ और वहाँ पर चार पांच स्टूडेंट मिल गए, सेल्फी सेल्फी वगैरह, तो फिर अच्छा लगता है, ऑब्वियस सी बात है, बट कभी कभार लगता है कि पर्सनली रहने दो, अगर आप जा रहे हो तो मैं मास्क पहन के चल जाता
हाँ। हम्म। हम्म। ठीक है। सर अ, कभी आपके स्टूडेंट ने ये तो शायद सवाल कॉमन है कि प्रपोज किया है कभी आपको?
हूँ। सर प्रपोज स्टूडेंट ने तो सर इंस्टा डीएम पे सर कभी करा होगा, किया होगा सर, नहीं सर नहीं किया होगा ऐसे कभी, हाँ कि सर कि सर आप मुझे बहुत अच्छे लगते हो <laughs> ऐसा कुछ बोला होगा सर, बट मैंने रिप्लाई नहीं करा।
किया आपने देखा है तो आपने रिप्लाई किया उसका? ठीक है मतलब अच्छा। हाँ। <laughs> सर कभी किसी ने आपकी वीडियो कॉपी की है?
वीडियो कॉपी हाँ सर, कंटेंट बहुत कॉपी किया है, बहुत कॉपी किया है, नहीं किया कभी सर।
कंटेंट कॉपी की है तो आपने उनको डीएम किया था? नहीं किया।
सर मैंने बहुत लोगों को देखा है कॉपी करते हुए, बट सर एक लाइन ना, मतलब एक चीज़ मेरे को बड़ी अच्छी लगती है जो पता नहीं किसने कही थी लाइन, बट एक चीज़ है कि आपके जो हेटर्स होंगे ना, जो आपको हेट करते होंगे, वो कभी भी आपसे ऊपर लेवल पे नहीं होंगे।
हम्म।
ये एक बहुत ऐसी लाइन है जो कि आप अगर देखोगे ना डेली लाइफ में भी तो बहुत प्रूवन है।
यस। हम्म।
जो आपके बारे आपको हेट करते होंगे, जो आपके बारे में बेकार बात बोलते होंगे, वो कभी भी आपसे ऊपर नहीं होंगे। जो आपसे ऊपर है वो शायद आपकी बात भी नहीं कर रहा होगा बैठ के।
हम्म। बिल्कुल सही बात है।
तो सर एक ये चीज़ थी, तो आ, मतलब यही है नॉर्मली।
बहुत बढ़िया। ठीक है सर अ, क्या कभी आपको अ, लगता है कि जीवन में कामयाब होने के लिए स्ट्रगल होना ज़रूरी है?
बिल्कुल सर।
मतलब जिसके लाइफ में स्ट्रगल नहीं आया वो कामयाब नहीं होगा।
सर इसमें ना एक चीज़ है कि अगर मतलब ऐसा मानना है कि अगर लाइफ या तो आज स्ट्रगल कराएगी या तो कल कराएगी या तो परसों कराएगी, बट आएगा ज़रूर, एक फेज़ आएगा जिसमें कि रगड़ना पड़ेगा और वो फेज़ आएगा ही आएगा।
यस कराएगा। हम्म।
क्योंकि ये जो सर जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम होते हैं ना, ये सिलेक्शन लेना या फिर ना लेना मैटर नहीं करता, ये आपको वो रगड़ना सिखाते हैं कि आप कैसे एक कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करके लगातार मेहनत करते हो, वही काम आता है सर।
हम्म।
और स्ट्रगल सर करना ही पड़ता है। अगर किसी के फादर का बिजनेस भी है ना, तो उसे भी एक पॉइंट आएगा जहाँ पर उसे भी अलग दिमाग से सोच के स्ट्रगल करना पड़ेगा, वरना बंद हो जाती हैं चीज़ें।
हम्म। यस।
तो स्ट्रगल इंपॉर्टेंट है।
हम्म। ठीक है सर, जाते जाते कुछ सवाल हैं। सबसे पहले आप कुछ बच्चों को एडवाइस करना चाहें जो देख रहे हैं ये पॉडकास्ट की, चाहे वो नाइन्थ के हों, टेंथ के हों, इलेवेंथ के हों, ट्वेल्थ के हों, कि पढ़ाई पे फोकस कैसे इंक्रीज़ करें और कैसे डिस्ट्रैक्शन से दूर रहें।
बिल्कुल। हम्म। देखो डिस्ट्रैक्शन की तो बहुत सारी टेक्निक्स हैं जो मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, बट एक मेन चीज़ ये है कि डिस्ट्रैक्शन है क्या।
हम्म।
अगर हमने ये फिगर आउट कर लिया ना कि what is our distraction, तो आधी प्रॉब्लम तो वहीं पे ख़त्म हो जाती है। क्योंकि हमें ये नहीं पता हम टाइम कहाँ पर वेस्ट करते हैं। हमें पता है मोबाइल फ़ोन पे वेस्ट करते हैं, बट मोबाइल फ़ोन पे किस ऐप पे वेस्ट करते हैं, अगर हमने एक बार देख लिया ना, एनालाइज कर लिया कि हमने इन इन चीज़ों पे टाइम वेस्ट करा है और ये हमारी प्रॉब्लम्स है, उसके बाद उसका आंसर निकालना बहुत आसान है। और सर एक लाइन है जो कि बहुत अच्छी सी है कि आपकी आधी प्रॉब्लम तो वहाँ ख़त्म हो जाती है जब आप उस प्रॉब्लम को लिख लेते हो। तो ये चीज़ बहुत आसान है कि अगर आप लिख लेते हो ना कि अगर मैं डेली छः घंटे फ़ोन पे ख़राब करता हूँ, अगर आप लिख लोगे, सॉर्ट करने की कोशिश करोगे तो हो जाएगा सॉर्ट।
हम्म। बहुत बढ़िया।
तो ये सर एक एडवाइस है जो मैं दूंगा, अगर आपको डिस्ट्रैक्शंस ख़त्म करने हैं तो बहुत सिंपल सा प्रोसेस है, इसको फॉलो कर लेना। बिल्कुल
सर आपके फ्यूचर प्लान्स क्या हैं आगे के?
सर। फ्यूचर प्लान्स तो सर ये हैं अभी कि जैसे हमने अलग अलग ऑडियंस भी है हमारे पास, एक स्टूडेंट है, ऑडियंस तो नहीं बोलूँगा, जो हमारे पास स्टूडेंट है, तो उन स्टूडेंट के लिए ना सर कोर्सेज वगैरह हम लॉन्च कर पाएँ।
ठीक है।
और मैं प्राइजेस तो सर देखो नॉर्मल सी बात है कि हम मिनिमम रखने की हमेशा ही ट्राई करते हैं और वो करेंगे ही, बट एक चीज़ है सर जो है इंटरेक्टिव बनाना, कि हम उसको कैसे हम बहुत ज़्यादा उसको इंटरेक्टिव बना पाएँ।
हम्म।
और सर अगर आप लॉन्ग टर्म गोल की बात करोगे तो मेरा एक सपना है जो मेरे को करना है, वो है हाईटेक स्कूल बनाना, खुद का खुद का हाईटेक एक स्कूल क्रिएट करना है, जिस स्कूल के अंदर मतलब टेक्नोलॉजी ओरिएंटेड स्टूडेंट्स को पढ़ा सकें और जो कि फ्यूचर होगा पूरा, और उसकी फ़ीस भी कम रखें।
अरे वाह। हम्म। बहुत बढ़िया सर।
ऐसा कुछ अगर हम टेक्नोलॉजी क्रिएट करते हैं जिससे कि कॉस्टिंग भी हमारे पास भी कम आए और टीच मतलब स्टूडेंट्स भी बहुत अच्छी तरीके से वहाँ से पढ़ सकें, तो एक ये ड्रीम है लॉन्ग टर्म में।
बहुत बढ़िया। सर आखिरी सवाल है, अपने हेटर्स को क्या मैसेज देना चाहोगे आप?
सर हेटर्स तो सर ऐसे है नहीं।
अच्छा आपके हेटर्स सर, अरे क्या बात कर रहे हो सर, यूट्यूब पे आपके दो मिलियन सब्सक्राइबर्स हैं, हेटर तो होंगे ही होंगे सर।
नहीं सर, सर हेटर्स का तो ऐसे आ, कुछ पता नहीं कि कौन हेटर्स हैं, बट कि हाँ कभी कभार ऐसा लगता है कि सर जो लेक्चर्स वाले कमेंट्स हैं जैसे आपने भी बताया, तो वो ज़रूर कुछ कंपनीज या फिर कुछ हेटर्स का बिल्कुल हो सकता है।
हम्म। हाँ। होंगे।
तो रिप्लाई कुछ नहीं है, बट इतना है कि यार आप अपना काम करिए, मुझे अपना काम करने दीजिए, और आ, कभी मौका मिलेगा तो साथ मिलके बातचीत करेंगे।
अरे वाह। बहुत बढ़िया sir.
बिल्कुल, शुक्रिया सर आपका बुलाने के लिए।
Sir thank you so much fun talks पे आने के लिए। Thank you, thank you sir, thank you, thank.
बिल्कुल, thank you sir.